Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन है, बड़े ध्यान से पढ़िए, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Following are the car parking charges. हमें कार पार्किंग चार्जेस दे रखे हैं according to number of hours, और हमें चेक करके बताना है कि क्या ये पार्किंग चार्जेस पार्किंग टाइम के साथ Direct Proportion में है। तो ये Direct Proportion का केस है। ये हमने NCERT book class eighth chapter 13 में से लिया है। 13.1 एक्सरसाइज में फर्स्ट क्वेश्चन है। इसमें आप देखिए कि क्या ये Direct Proportion में है, हमें ये चेक करना है। अगर आपको इसका Answer पता है, इसका Answer यस या नो में। अगर ये Direct Proportion में है तो यस, नहीं है तो नो। तो आपका Answer क्या है आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और इस वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि इसमें हम ये कंसेप्ट क्लैरिफाई करेंगे। देखिए, यूजली क्या होगा या होता है जब हम बच्चों को पढ़ाते हैं तो वो ये देखते हैं कि अगर ये फोर आवर्स है तो सिक्सटी रुपीज़ लगते हैं, इधर से एट आवर हो गए, टाइम बढ़ गया तो अमाउंट भी बढ़ गई, पैसा भी बढ़ गया देने वाला। ट्वेल्व आवर्स किया पैसा और बढ़ गया, ट्वेंटी फोर आवर्स किया पैसा और बढ़ गया। देखो बराबर बढ़ रहे हैं, फोर्टी फोर्टी फोर्टी, इधर भी फोर फोर आवर्स बढ़ रहे हैं। तो बच्चों को लगता है कि यस ये Direct Proportion में है वो, और वो इसका Answer Direct Proportion लिख देते हैं, जबकि ये Direct Proportion में नहीं है। ये पॉइंट नोट करिए, इट्स Answer is no, ये Direct Proportion में नहीं है। अगर ये Direct Proportion में नहीं है तो क्यों नहीं है ये पता होना चाहिए। देखो जब प्रोपोर्शन में कोई हो ना तो रेशियोज इक्वल होती हैं। रेशियोज मतलब ये जैसे four upon sixty, next ratio है एट अपॉन हंड्रेड, इसी तरह से ये ट्वेल्व बाई वन फोर्टी। ये सब चेक करनी है आपको क्या ये इक्वल हैं। अगर ये सारी की सारी रेशियोज इक्वल होंगी तो ये Direct Proportion है, नहीं तो नहीं है। अब आप देखो, मैंने तो पहले दो ही लिखी है, अभी आगे वाली तो हम बाद में देखते हैं, देखते हैं फर्स्ट टू इक्वल है या नहीं। अब ये देखते हैं, अगर मैं इसको फोर से ही काट दूं तो ये क्या बनेगा, one by fifteen, right. Four by sixty को काट देंगे तो we will get one by fifteen. Eight by hundred का क्या होगा, इसको हम फोर के टेबल पे काट देते हैं, फोर टाइम टू is eight, इधर ट्वेंटी फाइव, और ये तो टू बाई ट्वेंटी फाइव बना ना सेकेंड वाला। अब क्या one by fifteen two by twenty five के इक्वल है? No, they are not equal.
जब ये रेशियोज इक्वल नहीं है तो Direct Proportion नहीं हो सकता, इसलिए this is the case of not direct proportion, it's not in direct proportion. ठीक है, नंबर ऑफ आवर्स बढ़ने के साथ साथ अमाउंट जरूर बढ़ रही है, लेकिन प्रोपोर्शन में नहीं है, Direct Proportion में नहीं है। I hope कि आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.